नमस्कार दोस्तों, Planet Times में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों के जैसा कि आप जानते हैं कि Israel और palestine के बीच जंग जैसे हालात बन गए हैं। palestine उग्रवादी गुट Hamas ने अब तक Israel पर सत्रह से ज़्यादा रॉकेट दागे हैं। इनमें से ज़्यादातर रॉकेट को Israel के Iron Dome missile defence system ने तबाह कर दिया है। Hamas इस बार Israel के शहरों jerusalem और तेल अवीव को निशाना बनाने के लिए अपने नए रॉकेट अयास का इस्तेमाल कर रहा है। बताया जाता है कि यह रॉकेट करीब दो सौ पचास किलोमीटर तक मार सकता है। Hamas के इस रॉकेट की बारिश का Israel के ऊपर कोई खास असर नहीं पड़ा। इसकी सबसे बड़ी वजह यह रही है कि Israel का रोग कवच कहे जाने वाला Iron Dome सिस्टम ने Hamas के नब्बे फीसदी रॉकेट को बीच रास्ते में ही मार गिराया। आइए जानते हैं क्या है Iron Dome सिस्टम जो अभेद्य दीवार बन गया है। Israel के लोगों की जान बचाने में सबसे अहम भूमिका Iron Dome missile defence system ने पूरी की है। चारों ओर से दुश्मनों से घिरे होने के बावजूद Israel लगातार दुश्मन मुल्कों से लोहा ले रहा है। दस साल पहले उसने छोटी और मध्यम दूरी की मिसाइलों और रॉकेट से बचने के लिए इजरायली डिफेंस उत्पादन निर्माता कंपनी राफेल ने इस अमरीकी सहयोग से तैयार किया था। कंपनी के मुताबिक यह पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा संख्या में तैनात मिसाइल डिफेंस सिस्टम है, जिसकी गुणवत्ता नाइन्टी परसेंट है। यह डिफेंस सिस्टम आधुनिक युद्ध प्रणाली में खुद को साबित कर चुका है। ये बहुउद्देशीय सिस्टम प्रभावी रूप से रॉकेट, मोर्टार और तोपखाने के गोले, साथ साथ विमान, हेलीकॉप्टर और यूएवी को बेहद कम दूरी से निशाना बना सकता है। Iron Dome mobile missile defence system है। इस प्रणाली में कई इक्विपमेंट्स एक साथ मिलकर काम करते हैं। हमला होने के बाद इसमें लगे रडार पता करते हैं कि किस दिशा से कौन सा या कैसा रॉकेट या मोर्टार उसकी तरफ आ रहा है। उसी दौरान वो उसकी स्पीड और रास्ते का आकलन करके जानकारी कंट्रोल सेंटर के पास भेज देती है। इसके बाद कंट्रोल सेंटर इस बात की जांच करता है कि जो रॉकेट या मोर्टार दागा गया है वो रिहायशी इलाके में गिरेगा या नहीं। यदि वो प्रोटेक्टेड एरिया में गिर रहा होता है तो बगैर कोई देरी के इंटरसेप्टर मिसाइल उसकी तरफ छोड़ दी जाती है। लॉन्चर में लगी मिसाइल्स को कंट्रोल सेंटर या इसके अंदर लगे रडार से लगातार निर्देश मिलते रहते हैं और वो अपने निशाने का पीछा आखिर तक करती है। डिफेंस सिस्टम में लगे मिसाइल हमला करने आ रहे रॉकेट या लॉन्चर के करीब जाती है और फट जाती है। ऐसा करने सौ रॉकेट भी खत्म हो जाता है। इस एयर डिफेंस प्रणाली का मुख्य लक्ष्य मिसाइल को अधिक आबादी वाली जगहों से दूर ले जाना होता है कि जिससे कि जमीनी स्तर पर कम से कम नुकसान हो। इसके बाद वो रेंज और निशाने पर लिए गए क्षेत्र की दिशा की जांच करता है और वार्निंग सायरन बजाता है। सायरन बजने के बाद स्थानीय लोगों के पास सुरक्षित स्थानों पर जाने के लिए तीस से नब्बे सेकंड का समय होता है। इसके बाद Iron Dome से निकली एंटी मिसाइल रॉकेट और मोर्टार को हवा में नष्ट कर देती है। हालांकि कई बार चूक हो जाती है और Israel को भी अंधाधुंध हमले के बीच जान माल का नुकसान उठाना पड़ता है। यह रक्षा प्रणाली हर मौसम में काम करने में सक्षम है और Iron Dome से निकली एंटी मिसाइल सेवेंटी किलोमीटर के दायरे में स्थित रॉकेट मोर्टार को नेस्त नाबूद कर देती है। यह तकनीक किसी सुनसान जगह पर होने वाले रॉकेट हमलों को विफल नहीं करती, बल्कि इसका मुख्य मकसद रिहायशी इलाकों का सुरक्षा प्रदान करना है। दोस्तों, आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा।